नेक्स्ट हमारे पास concentration terms. तो सबसे पहले सवाल ये उठता है कि कंसंट्रेशन टर्म होती क्या है। <clears throat> तो अगर आप मान लो आपके घर पे मेहमान आ रहे हैं और बोला कि जाओ बेटा मेहमानों के लिए चाय बनाओ, तो लड़कियाँ तो जाएँगी, लड़के तो चाय नहीं बनाएँगे। लड़के एक नंबर के उल्लू के पाठे नहीं होते, नहीं लड़कों में इतनी भी अच्छी बात नहीं है, नहीं। सो कल को बोले कि जाओ बेटा चाय बनाओ, लड़का हो या लड़की, मेहमानों के लिए चाय तो तुम बनाओगे ही, कल को आपकी मम्मी नहीं है घर पे तो। सो आप मान लो कि आपने बहुत अच्छी चाय बनाई, ठीक है, सो उसको पी के मेहमानों को एकदम वो हो गया नशा, ऐसे करके वाह ऐसा वाला। सो फाइनली मेहमान आपसे क्या पूछेंगे, कभी सोचा है आप लोगों ने? मेहमान आपसे ये पूछेंगे कि बेटा चाय में, चाय तुमने कैसे बनाई, उसमें स्पेशली पूछेंगे चाय में तुमने चीनी कितनी डाली, बहुत स्वाद बनी है। चाय में तुमने चाय पत्ती कितनी डाली, बहुत स्वाद बनी है। चाय में तुमने दूध कितना डाला, बहुत स्वाद बनी है। कोई ये पूछता है कि चाय में तुमने पानी कितना डाला? ऐसा कोई नहीं पूछता, वो रेयर केस में कुछ ही होते हैं, बिरले, कोई नहीं पूछता। सो आपसे क्या पूछा जा रहा है? आपसे सोल्यूट के बारे में पूछा जा रहा है। भैया दूध कितना डाले हो, चीनी कितनी डाले हो, चाय पत्ती कितनी डाले हो, they are asking about solute. समझ में आ रहा है? तो जब किसी सॉल्यूशन में आपसे सोल्यूट के बारे में पूछा जाए तो सोल्यूट को हम लोग कंसंट्रेशन टर्म से बताते हैं, अलग-अलग कंसंट्रेशन टर्म से। कंसंट्रेशन टर्म का मतलब क्या है? कंसंट्रेशन टर्म का मतलब है जो कि सोल्यूट की क्वांटिटी बताए, या तो सॉल्यूशन में या सॉल्वेंट में। सॉल्यूशन में तुमने कितना सोल्यूट डाला है, उन्हीं टर्म्स को हम लोग क्या बोलते हैं, कंसंट्रेशन टर्म्स बोलते हैं। जैसे कि पहली कंसंट्रेशन टर्म है मास परसेंटेज, ठीक है, दूसरी कंसंट्रेशन टर्म है वॉल्यूम परसेंटेज, तीसरी कंसंट्रेशन टर्म कौन सी है दिखाओ भैया, पीपीएम। चौथी कंसंट्रेशन टर्म कौन सी है, मोल फ्रैक्शन। पांचवी है मोलारिटी, छठी है मोलालिटी। इसके अलावा भी कुछ है क्या? नहीं है बबुआ। तो अब देखो ये वाली कंसंट्रेशन टर्म्स हैं, ठीक है। अब इन सब का क्या लॉजिक है? इन सब का एक ही लॉजिक है, वो आपको सोल्यूट की क्वांटिटी बताती है या तो सॉल्यूशन के अंदर या फिर सॉल्वेंट के अंदर। एक ही टर्म है जो सॉल्वेंट में बताती है, that is molality, बाकी सारी सॉल्यूशन में बताती है। तो आपसे क्या कहा जा रहा है, इस सॉल्यूशन में तुमने कितना सोल्यूट डाला। तो आपको मैं सिंपल सी चीज बताता हूं, हमेशा याद रखो, ज्यादातर बच्चे कंफ्यूजन में रहते हैं कि सोल्यूट किधर लिखें और सॉल्यूशन या सॉल्वेंट किधर लिखें। तो सोल्यूट हमेशा ऊपर लिखा जाता है डिनोमिनेटर में, नीचे क्या लिखा जाता है, या तो सॉल्यूशन लिखा जाता है और आप मोलालिटी के केस में सॉल्वेंट लिखते हो, that's it. अब मैं आपको बताता हूं इनके फॉर्मूले, that's very easy. तो मास परसेंटेज लिखा है तो what do you mean by mass percentage? That is the mass of solute divided by the mass of solution into 100। Percentage है तो इनटू में क्या करोगे, 100।
That's very easy. क्या ये हार्ड है? नहीं। क्या इसके लिए आपको अमेज़न से शक्तिमान के लाल चड्डी खरीदनी पड़ेगी? नहीं। कहो, अपने मन से बोलो, अरविंद सर नहीं, हमें इसके लिए अमेज़न से शक्तिमान की लाल चड्डी लेने की जरूरत नहीं। That's very easy sir. Come on dude, write it down right now. Chat देख रहा हूं मैं तुम्हारे। वॉल्यूम परसेंटेज में क्या लिखोगे? That is volume of solute, ऊपर लिखा जाएगा सॉल्यूट, नीचे क्या लिखा जाएगा? वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन इंटू क्या करोगे? 100। That's very easy. Do you need red chaddi from Amazon to learn this? No, not at all. PPM पर आते हैं। अब ये तो परसेंटेज था, पीपीएम का मतलब क्या होता है? पार्ट पर मिलियन। तो परसेंटेज में जब आप परसेंट मतलब 100 से मल्टीप्लाई करते हो तो पार्ट पर मिलियन में क्या करोगे? तो देखो पार्ट पर मिलियन अलग-अलग तरह से लिखा जाता है। Weight by weight part per million, volume by volume part per million, weight by volume part per million. ठीक है, इन that case अगर मान लो weight by weight part per million लिखना है तो कैसे लिखोगे? That is weight of solute, ऊपर तो वही आ रहा है, नीचे क्या आ रहा है? Weight of solution into million करोगे। मिलियन, मिलियन समझते हो? टेन रेज टू पावर सिक्स को मिलियन कहते हैं। आज का मैं एक वाक्य बताता हूं। मैंने क्या किया, मैंने एक जगह ना एक न्यूज़पेपर वाले को कॉल किया, नाम नहीं बता सकता, तो न्यूज़पेपर वाले को कॉल किया और मैंने बोला कि भैया <laughs> तो समझा, तो, आ, मैंने बोला भैया मेरे 5 मिलियन हो गए हैं यूट्यूब पे सब्सक्राइबर्स, ऐसा बोला मैंने, मतलब 5 मिलियन होने वाले हैं यूट्यूब पे सब्सक्राइबर्स। तो वो पता क्या बोलता है मेरे को, वो बोलता है हाँ, 5 मिलियन तो हमारे भी है। <laughs> नहीं, मैंने कहा हाँ, 5 मिलियन तो हमारे भी है। मैंने कहा 5 मिलियन है तुम्हारे भी है, न्यूज़पेपर वालों के इतने 5 मिलियन कैसे हो गए? मैंने बोला तुम्हारा नाम बताओ, चैनल का नाम बताओ। तो उसने नाम बताया, मैंने सर्च किया तो वहां पर कितने थे पता है? वहां पर थे 5 लाख। तो 5 लाख को भाई साहब 5 मिलियन समझ रहे थे, समझ रहे हो? अब मैंने कहा, मैंने जैसे ही बोला अरे ये तो 5 लाख है, <laughs> इतने फोन काट दिया, फिर सर्च मार रहा होगा। ऐसे ऐसे भी होते हैं, ठीक है। तो 5 मिलियन मतलब 50 लाख, मिलियन मतलब 10 लाख, टेन रेज टू पावर 6 से मल्टीप्लाई करना है, you have to multiply with ten raise to power 6, there is a difference. कई लोग बोलते हैं 1 मिलियन कितना होता है, 1 लाख, गलत। 1 मिलियन का मतलब होता है 10 लाख, समझ में आ गया? 10 लाख के लिए 10 के ऊपर, 10 के साथ में 6, एक के साथ में 6 जीरो लगती है, टेन रेज टू पावर 6 होता है, याद रखोगे। सो पार्ट पर मिलियन में सिर्फ ये इंटरेस्टिंग चीज है, बाकी तो सेम है जो पीछे आप पढ़ते आ रहे हो। Now will talk about mole fraction. Mole fraction क्या होता है? That's very easy. अगर आपको मोल फ्रैक्शन निकालने हैं, मान लो ए के निकालने हैं, तो आपको ए के मोल्स लेने हैं और उस सॉल्यूशन में टोटल मोल्स कैलकुलेट करने हैं, समझ में आ गया? अगर मान लो आपको बी के मोल्स निकालने हैं तो आपको मोल फ्रैक्शन निकालना है, तो आपको बी के मोल्स लेने हैं और टोटल मोल्स कैलकुलेट करने हैं।
और आते हैं मोलैरिटी के ऊपर, that's very easy, that is mole per litre. Okay, so अगर मोलैरिटी का फॉर्मूला किसी को नहीं आता है तो आप पैथेटिक जिंदगी जी रहे हो। And that is the moles of solute, ऊपर हमेशा सॉल्यूट लिखना है, नीचे क्या लिखोगे? नीचे per litre volume of solution, solution का लीटर वॉल्यूम कितना है, लीटर में वॉल्यूम। अब आते हैं आखिरी टर्म की तरफ, molality. Molality is the only term जहां पर डिनोमिनेटर में सॉल्वेंट लिखा जाता है, इसको स्मॉल एम से लिखा जाता है। That is moles of solute, ऊपर सॉल्यूट के मोल्स लिए जाते हैं, नीचे वेट लिया जाता है किसका, पर KG weight of solvent. Solvent लिखा जाता है, सॉल्यूशन नहीं है। तो नीचे यहां पर सॉल्वेंट है, नीचे यहां पर क्या है, सॉल्वेंट है। ये सबसे बड़ा डिफरेंस है, that's it, और कुछ नहीं है। Is this clear? किस किस को पल्ले पड़ गया, किस किस को समझ आ गया, just write down in chat section. तो किस किस को सारी की सारी टर्म्स याद हो गई, जल्दी से लिखो चैट सेक्शन के अंदर। सबसे पहले तो अपन मास परसेंटेज तुम्हें पता ही है, बल्ले बल्ले सबको पता है। सॉल्यूट का वेट, नीचे सॉल्यूशन का वेट, ठीक है। वॉल्यूम परसेंटेज भी पता है, सॉल्यूट का वॉल्यूम, सॉल्यूशन का वॉल्यूम। फिर उसके बाद पीपीएम, यहां पर सिर्फ इतना फर्क है, टेन रेज़्ड टू पावर सिक्स से मल्टीप्लाई होगा, बाकी सेम ही है। Mole fraction, that's very easy. ऊपर नहीं, यहां पर वेट नहीं है बेटा, ये मोल्स है, बस यहां थोड़ी सी मिस्टेक है, तो मैं आपको थोड़ा सा मैं क्लैरिफाई कर देता हूं। That is the moles of solute divide by total moles, सिर्फ इतना सा डिफरेंस है। Moles of solvent divide by total moles. आप सॉल्यूट और सॉल्वेंट किसी के लिए भी निकाल सकते हो, ठीक है। मास नहीं बेटा, यहां पर गड़बड़ हो गई है, ठीक है, इसको करेक्ट कर लेना। यहां पर मोल्स के रेशियो को मोल फ्रैक्शन कहते हैं। इफ यू आस्क एक्स क्या होता है, that is moles ratio, that is only a moles ratio, वो सिर्फ और सिर्फ मोल्स रेशियो होता है, ठीक है। तो थोड़ी सी करेक्शन कर लेना। बड़े बड़े शहरों में छोटी छोटी बातें होती रहती हैं, सेनोरिटा। एंड फाइनली यहां पर आते हैं हम लोग मोलारिटी, ठीक है। मैं पहले क्लियर कर देता हूं, कई लोग इतने महान हैं जो उसकी स्क्रीनशॉट लेके, मतलब मैंने ऐसे बेकार लोग जिंदगी में नहीं देखे। यहां पर मैं करेक्शन करवा चुका हूं, मैं बोल रहा हूं, so there is a correction, वो इसी की स्क्रीनशॉट लेके दिखा देते हो, गलत पढ़ा दिया, अरे स्लाइड में गलत लिखा हुआ, मैंने आपको बता दिया है कि यहां पर वेट नहीं आएगा, यहां पर मोल्स आएंगे, फिर भी उल्लू के पट्टे किसी ने स्क्रीनशॉट डाली तो तुम महा उल्लू के पट्टे हो। ऐसे ऐसे लोग देखे हैं ना, मतलब मैंने नालायक ऐसे लोग जिंदगी में नहीं देखे जो दूसरों को बस बदनाम करने में लगे रहते हैं, उनका और कोई काम नहीं है। यहां कहेंगे हो अरविंद सर ने गलत पढ़ा दिया, अरे पढ़ा क्या दिया, स्लाइड गलत बनी हुई है, उसके करेक्शन तो मैं करवा ही रहा हूं। एक ने किया था मेरे साथ ऐसा, और वो मोहतरमा, नाम नहीं लेना चाहता हूं, मतलब कोई पीछे नहीं है दूसरे को बदनाम करने में, इसलिए मैं यहां पर क्लियरली बोल रहा हूं, अगर किसी ने यहां पर बोल दिया, वो भी बताओ टीचर थी, टीचर समझ रहे हो, एक टीचर दूसरे टीचर को कैसे बदनाम करता, मुझे बड़ा दुख हुआ था। मैंने कहा यार लोग किस तरह से हाव भाव का फायदा उठाते हैं। This is wrong, I am saying this is wrong formula.
समझ में आ गया? The correct formula is X is actually the ratio of moles only. ऊपर आएगा, यहां पर किसी के रिस्पेक्ट में निकाल सकते हो। अगर सोल्यूट के मोल फ्रैक्शन निकालना है तो ऊपर सोल्यूट के मोल ले लो, नीचे टोटल मोल्स ले लो। समझ में आ गया? It is a mole ratio only, that is not a mass ratio, and that is, या that is wrong. I am saying that is wrong. मैं कह रहा हूं कि ये गलत है। समझ में आ गया? कोई बात नहीं, मैं इसे छांटा छांटी कर देता हूं, गलती हो जाती है, it's not a big deal, है ना, ये कंसेक्यूटिवली गलती हो गई, पर मैं आपसे कह रहा हूं यस। तो finally it's a moles ratio, okay, लिखा हुआ है मोल फ्रैक्शन, तो it's a mole ratio only. Is this clear? Molarity आपको मालूम पड़ गया। एंड फाइनली आते हैं मोलैलिटी, जो मैंने आपको बता ही दिया है, तो मैं यहाँ पर क्लैरिटी दे दी है मैंने, फिर मैं स्क्रीनशॉट लेके डालते रहना, कई लोग नालायक होते हैं, इनका कोई काम नहीं है। और फाइनली रह गया आपके पास मोलैलिटी, नीचे क्या लोगे, weight of solvent. Is this clear? बहुत ही।